पुनः स्वागत है shraddha ASTRO-JYOTISH में। और आज हम लोग कवर करने वाले हैं वृश्चिक लग्न को, Scorpio Ascendant. इससे पहले हम लोगों ने सात लग्न कवर कर लिए हैं, मेष से लेकर तुला लग्न तक। तो आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने ये क्लास इन बिटवीन देखी है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाएं, चैनल की प्लेलिस्ट में, जिस जिसमें ट्वेल्व लग्ना के नाम से एक आपको प्लेलिस्ट मिलेगी, बारह लग्न। और उन लग्न में आपका जो भी लग्न है, और मैं कहूँ अगर आप अपने लग्न के बारे में नहीं जानना चाहते हैं, astrology को समझना चाहते हैं, तो आप बारह के बारह लग्न को अच्छे से देखें। लग्न को जाने बिना हम कोई भी आगे योग समझाएंगे आपके समझ में नहीं आएगा। तो बिना लग्न को समझे आ, आगे नहीं बढ़ना चाहिए। तो मेरा नाम है sanat vajpayee और मुझे पंद्रह सालों का एक्सपीरियंस है साइंस एंड एस्ट्रो में। और मैं, मेरे पिताजी एस्ट्रोलॉजर हैं, तो मैं पैशनेट हूँ उसके लिए भी। वैसे मैं मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के लेक्चर लेता हूँ। तो शुरुआत करते हैं वृश्चिक लग्न, Scorpio Ascendant की। तो Scorpio Ascendant या वृश्चिक लग्न के बारे में बात करते हैं, उनकी खासियत क्या होती है। देखिए, आठ नंबर है, वैसे इनके स्वामी मंगल कहे जाते हैं, लेकिन कई दफ़ा इसमें कई एस्ट्रोलॉजर के अलग अलग विचार हैं। वो इस जो लग्न के स्वामी को केतु से भी जोड़ देते हैं, और वो बात सही भी लगती है कि अगर हम कभी भी मंगल को कमज़ोर देखते हैं वृश्चिक लग्न में और केतु काफ़ी मजबूत है, तो हमें ऑटोमेटिकली ये पावर और टॉनी किसको शिफ्ट कर देनी चाहिए, केतु को शिफ्ट कर देनी चाहिए। केतु का स्वभाव कुछ कुछ मंगल से मिलता जुलता है और राहु का स्वभाव कुछ कुछ shani से मिलता जुलता है। तो आपको इसमें अलग अलग कई एस्ट्रोलॉजर के विचार भिन्न भिन्न नज़र आ सकते हैं, लेकिन जब हम लोगों के स्वभाव स्टडी करते हैं तो पता लगता है राहु और केतु एक दूसरे के आमने सामने होते हैं प्रायः। तो ये कहना गलत होगा कि दोनों का स्वभाव डिट्टो सेम है। अगर वो डिट्टो सेम है तो वो प्रायः हमने देखा भी होगा, कोई ग्रह अगर कहीं नीच का है तो उसके सामने वाला वो उच्च का हो जाता है। तो इस प्रकार से अगर मैं इस चीज़ को भी लॉजिक लगाएं सिंपल, कि अगर वहाँ दो नंबर में, दो नंबर यानी बात कर लेते हैं, यहाँ पर राहु बहुत कंफर्टेबल फील करते हैं, लेकिन यहाँ पर राहु कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं। लेकिन अगर राहु यहाँ कंफर्टेबल है, इसका मतलब भी केतु यहाँ सामने आ जाएंगे और केतु वहाँ अपनी बेस्ट पोजीशन में होते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि best position in the sense वो स्वग्रही माने जा सकते हैं। इसी प्रकार से तीन नंबर यानी मिथुन में, मिथुन राशि में या मिथुन लग्न में अगर राहु आ जाते हैं तो वो बहुत अच्छा फील करते हैं, लेकिन इनके सामने वाला जो है ये है धनु लग्न, धनु राशि। तो धनु लग्न या धनु राशि में जो राहु है वो कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ केतु बहुत कंफर्टेबल फील करते हैं, यानी वहाँ उच्च के माने जा सकते हैं। क्लियर हो गया? तो आपको इस प्रकार के ध्यान रखना है कि क्या बात चल रही है। तो मंगल को हम प्रायः मानते हैं, लेकिन अगर कभी यहाँ केतु उच्च के होके बैठे हैं या कहें केतु पीड़ित नहीं है या मंगल हमारे पीड़ित हैं, तो ऑटोमेटिकली पावर केतु को चली जाती है। ठीक हो गया। तो इनका स्वभाव की बात करें, वैसे ये जल तत्व राशि मानी जाती है और जैसे इसके पास वैनम होता है, विष होता है, जहर होता है। और मतलब आप इसको कैसे कह सकते हैं कि एक ऐसा एनिमल कह सकते हैं जो जल में रहता है लेकिन उसका नेचर बहुत ही ज़्यादा फायर के जैसा है। माने जहाँ भी सीलन वगैरह होती है, जहाँ भी नमी होती है, वहाँ प्राय स्कॉर्पियो या बिच्छू पनपते हैं। और लेकिन इसका नेचर जो है वो जल से बिल्कुल विपरीत होता है, फायर एकदम, मतलब तुरंत गुस्सा आ जाता है। और अगर उसने डस लिया तो माने डस लिया माने अगर उसने अपने डंक को लगा दिया तो हमें भयंकर अग्नि पीड़ा होती है। तो ध्यान रखना इसमें वृश्चिक लग्न वाले कुछ कुछ ऐसे ही होते हैं। और ये प्रेम और इसको कह सकते हैं, इसमें प्रेम भी एक्सट्रीम लेवल पर जाकर करते हैं और दुश्मनी भी एक्सट्रीम लेवल पर जाकर करते हैं। अगर ये मंगल बहुत अच्छी जगह बैठे हैं, लग्न के अधिपति बहुत अच्छे हैं, तो ऐसे लोग आ, मतलब किसी चीज़ के जैसे एक्सट्रीम लवर हो सकते हैं और एग्रेशन इनके अंदर होता है और बात बात पर इनको गुस्सा आता है, लेकिन अगर मंगल अच्छे हैं तो थम जाता है। और लेकिन अगर मंगल पीड़ित हैं तो ऐसे लोग कई बार मर्डरर भी बन जाते हैं, मतलब बहुत एक्सट्रीम लेवल पर चले जाते हैं और उनको मतलब सभी तरह से चीज़ें ख़त्म करने पर माने एक्सट्रीम लेवल पर जाते हैं, प्यार में भी और तकरार में भी। क्लियर। इसमें एक चीज़ और देखने वाली है कि मंगल के साथ अगर यहाँ चंद्रमा बैठे हों, क्लियर, तो चंद्रमा हालांकि कहा जाता है सब जगह कंफर्टेबल है, लेकिन अगर आप कभी चंद्रमा को स्टडी करेंगे तो चंद्रमा को, ये चंद्रमा दो नंबर यानी दो नंबर किसका होता है, ये वृष, तो वृष में तो चंद्रमा उच्च के होते हैं, लेकिन यहाँ चंद्रमा नीच के माने जाते हैं। तो अरे चंद्रमा थोड़ा सा अपने आप को दबा हुआ महसूस करते हैं यहाँ पर। तो अगर यहाँ पर प्राय हमने देखा था कि अगर मंगल के साथ चंद्रमा आ रहा है तो वो मंगल के ऊपर सौम्य असर पड़ जाता था, तो मंगल थोड़ा और जेंटल हो जाता था। लेकिन यहाँ पर उल्टा हो रहा है, अगर यहाँ मंगल के साथ चंद्रमा आते हैं तो वो मंगल को भी मतलब चंद्रमा को भी एक प्रकार से दूषित कर सकते हैं। तो ध्यान रखना है थोड़ा सा इसमें। आ, लेकिन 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 एक बात याद रखनी है कि इस लग्न में एक खासियत ये है कि अगर केतु और मंगल दोनों ही बहुत अच्छी कंडीशन में आ जाए, जैसे केतु यहाँ पर आ जाए, मंगल यहाँ आ जाए, तो फिर ये जो भी चीज़ करने का प्रयास करेंगे उसको एक्सट्रीम लेवल पर लेकर जाएंगे और बड़े सही दिशा से। अब जैसे इस kundli में अगर आप हमें कहना हो कि इनके पार्टनर के बारे में जानना है तो इसके जस्ट सामने दो नंबर यानी वृष लग्न से जानेंगे या कहीं वृष राशि से जानेंगे, और इसका स्वामी कहीं भी बैठा हो तो उसका पार्टनर का नेचर वैसा ही होगा। तो आपको एक लाइन में समझ में आ गया होगा कि वृश्चिक का जो स्वभाव वो कैसा होता है। वो आपको लग सकता है कई बार कि भाई जल तत्व में रहता है तो ठंडा होगा, नहीं, जल तत्व के आसपास, नमी के आसपास तो ज़रूर रहता है ये, लेकिन इसके अंदर अग्नि ही अग्नि भरी पड़ी है, फायर ही फायर। वैसे भी मंगल का नेचर बहुत फायर ब्रांड इसको प्लेनेट माना जा सकता है। क्लियर हो गया। और इसमें अगर बात करते हैं यहाँ पर बृहस्पति इस kundli के लिए या इस लग्न के लिए बहुत अच्छे माने जाते हैं, क्योंकि मंगल सॉरी बृहस्पति ना सिर्फ धन भाव के स्वामी या कुटुंब भाव के स्वामी बन रहे हैं, ये त्रिकोण जो है विद्या के लिए और आपके संतान के सुख के लिए, सडन गेन्स के लिए भी जिम्मेदार है। तो बृहस्पति यहाँ बहुत अच्छे हैं। इनफैक्ट बृहस्पति का बैठा होना या बृहस्पति की नज़र होना हमारे लिए बहुत शुभ होता है। किसी भी अशुभ चीज़ को कम करने के लिए बृहस्पति की नज़र भी पड़ जाए तो वो अपने आप बैलेंस कर देते हैं। तो बृहस्पति की नज़र कितनी कितनी होती है सब भी हम लोग डिस्कस करते चलेंगे आगे। लेकिन जैसे अभी हमने स्टार्ट किया है, लग्नों को बहुत बेसिक लेवल पर स्टार्ट कर रहे हैं, उसके बाद हम चीज़ों को थोड़ा सा और ऐड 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 करते करते चीज़ों को एंड लेवल तक लेकर जाएंगे। जितना ज़्यादा रिसर्च हो चुका है astrology में वो सारी बातें आपके सामने रखेंगे। कई रिसर्च पेपर भी आपके सामने लाए जाएंगे जो अलग-अलग यूनिवर्सिटी पर उन्होंने अध्ययन किया है astrology एस्ट्रोनॉमी को सामने रखकर, और वो रिजल्ट भी आपके सामने हम लोग कोशिश करेंगे उसको आपके सामने रखें। और अगर कहते हैं कभी कोई वृश्चिक लग्न का व्यक्ति है, कहता है मेरे जो गेन्स हैं वो अब नहीं हो पा रहे हैं, मुझे आय नहीं हो पा रही है मेरे संसाधनों से, तो उसको सीधा बोलो कि भाई तू अपने बुध को ठीक कर, और अगर वो बुध ठीक हो जाता है तो उसके आय शुरू हो जाएंगे। अगर वो कहता है कि मेरे स्टेटस में दिक्कत आ रही है, तो स्टेटस तो देखो वैसे भी यहाँ पर दो चीज़ें इकट्ठी आ रही हैं। स्टेटस के लिए वैसे भी सन अगर अच्छा हो तो स्टेटस उसका, यानी राजकीय संबंध उसके अच्छे होते हैं, राजाओं जैसे लिंक होते हैं उसके अच्छे संबंध होते हैं। और वृश्चिक लग्न में खास बात यह है कि इसका जो दसवां घर है वो स्वयं सूर्य का, और अगर यहाँ कहीं सूर्य स्वग्रही हो जाए या इस घर का स्वामी मेष में उच्च का होकर बैठ जाए, तो आपको वैसे लग रहा होगा यार ये तो छः नंबर और छः नंबर हमने पढ़ा था कि ये रिपु भाव होता है, या रिपु यानी इसको शत्रु भाव भी कह सकते हैं। लेकिन हमें भूलना नहीं चाहिए कि ये सूर्य की उच्च पोजीशन है। अगर सूर्य यहाँ बैठते हैं तो फिर सूर्य कमाल कर देंगे, बशर्ते सूर्य की डिग्री भी ठीक ठाक हो तो इसके रिजल्ट जल्दी जल्दी मिलने लग जाएंगे। लास्ट क्लास में भी हमने डिस्कस किया था कि कभी भी किसी प्लैनेट की डिग्री कम का अर्थ आपको ये नहीं मानना कि वो डिग्री हमें असर ही नहीं देगी, एक अलग प्रकार का असर देगी। क्लियर? जैसे कई दफ़ा कह देते हैं कई एस्ट्रोलॉजर कि यार इसकी डिग्री 28 डिग्री हो गई, 29 डिग्री हो गई, तो ये तो मृत हो गया है। या कोई डिग्री एक पर है या दशमलव पॉइंट टू फाइव ऐसे डिग्री दे रहा है, तो वो कह देते हैं अरे तो एकदम अभी मतलब पैदा हुआ है तो उसको असर नहीं मिलेगा। वो गलत है तरीका। हमें किस चीज़ की ज़रूरत है, प्राय हम ये समझते हैं लॉजिकली कि यार अगर मैच्योर हो गया तो ज़्यादा ठीक रहेगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। जब हम kundli के दूसरे और ग्रह देखते हैं कि अगर यार वो काफ़ी ज़्यादा मैच्योर हैं तो किसी एक को तो बचकाना होना ही पड़ेगा। क्लियर? सारे मैच्योर होना भी ठीक नहीं है, अदरवाइज़ वो अपने जीवन में हमेशा ही सीरियसनेस से घिरा रहता है, घिरा रहता है और वो तलाश में रहता है कि कहीं मेरे जीवन में वो बचपन वाला प्रेम, बच्चों वाला प्रेम छलके। तो ये ज़रूरी भी है कि मैच्योर भी होना चाहिए और उसमें बचपना भी होना चाहिए। क्लियर? तो ध्यान रखना है, वृश्चिक लग्न का स्वभाव इस प्रकार का होता है। और इस, हम किसी पर्टिकुलर नंबर को अगर याद रखने में हमें दिक्कत हो रही है तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा, शुरुआत में आप अखबार की जो ऑर्डर्स हैं अखबार को लेकर बैठें और उसको जचा, जैसे यहाँ ये एक नंबर है उत्तर भारत की kundli में, तो ये आठ नंबर पर कौन सी राशि आती है? वृश्चिक। तो ये वृश्चिक लगन की kundli है। क्लियर हो गया? तो आप अपनी kundli को उठाइए और एनालाइज कीजिए कि मंगल कहाँ है। सबसे पहले हमें लग्न के मालिक को ही देखना है। अगर लग्न का मालिक अच्छा है, उसके बाद फिर आप देखिए कहाँ पर चंद्रमा है। जो मैंने बात बोली थी कि यहाँ पर अगर कहीं चंद्रमा आ जाए तो अब इसका क्या होगा, लग्न भी वृश्चिक और राशि भी वृश्चिक। वैसे देखा जाए तो कोई ऐसा बाय डिफॉल्ट डिक्लेयर नहीं है कि भाई अगर चंद्रमा आया है तो खराब ही फल देगा, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन एक इन जनरल आइडिया कहा जाता है कि भाई अगर वृश्चिक लग्न में कोई कंट्रोलर करने कंट्रोल करने वाला बुद्धिदायक प्लैनेट भी इफेक्टेड हो जाए, जैसे लाइक जुपिटर भी इफेक्टेड हो जाए, इसके सामने जो इसके जो पार्टनर का घर आता है शुक्र, शुक्र भी एक प्रकार का मिनिस्टर है, वो भी इफेक्टेड हो जाए, तो फिर वो व्यक्ति को कोई बढ़िया राय नहीं मिलती है, तो वो गलत ट्रैक पर भी जा सकता है, बिकॉज यहाँ पर चंद्रमा ऑलरेडी पीड़ित है। तो आपको बात याद रखनी है कि और लेकिन एक नीच भंगा है वो यहाँ मदद करेगा हमें। क्लियर हो गया? नीच भंगा कब मदद करेगा? जब मंगल भी इसके साथ आ जाए। याद रखना है, अभी मैंने सिर्फ बात की थी भाई वृश्चिक लग्न है और चंद्रमा भी वृश्चिक में आ गया तो वृश्चिक राशि भी है, तो लेकिन अगर मैं कहूं मंगल कहीं और बैठा हुआ है, मंगल कहीं और बैठा हुआ है तो नीच भंगा नहीं होगा। एक नियम होता है नीच भंग राजयोग, ऐसा देखा जाता है। तो वो किस प्रकार से देखा जाता है कि अगर कोई ग्रह नीच के बैठे हैं, जिस घर में वो बैठे हैं, अगर उसका मालिक स्वग्रही हो जाए, क्लियर हो गया, स्वग्रही हो जाए, जैसे ये बैठे हैं चंद्रमा वृश्चिक में, और अगर ये वृश्चिक का जो यहाँ पर मंगल भी साथ बैठ, यानी इसका जो मालिक है वो साथ बैठ जाए, तो वो नीच भंग कर देता है, यानी इसके जो नेगेटिव एस्पेक्ट हैं, नेगेटिव इफेक्ट्स हैं, उसको कैंसिल कर देता है। क्लियर? तो इस चीज़ को ध्यान रखना है आपको कि वृश्चिक लग्न वाले किस प्रकार से बर्ताव करते हैं। एक प्रथम दृष्टया ऐसा लग सकता है कि यार ये तो कूल लगता है, लेकिन वो एकदम से अपनी फायर रिलीज करते हैं और सामने वाले को भौचक्का कर देते हैं, बाप रे इन्होंने किया क्या ये। तो दोस्तों हमने वृश्चिक लग्न का आइडिया लिया, हम अगले वीडियो में धनु लग्न के बारे में जानेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भृगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य। ज्योतिष ज्ञान भारत में ही नहीं दुनिया में अमर हो जाए, इसी कामना के साथ धन्यवाद, नमस्कार।